ये धर्म है और धर्म में ऐसा ही होता है भरी सभा में जब महराज, मंत्रिगन, योद्धाओं और रिशिमुनियों के सामने एक औरत के कपड़े उतारे जा रहे थे तो इसका विरोध करे बीना बैठ कर देखने वालों को तो मरना ही था भीश्म को भी लेकिन सिर्फ अश्वत अथामा ने इसका विरोध किया और सबसे विनती की और इसी वज़े से वो युद्ध के बाद भी जीवित रहा शायद यही है धर्म थोड़ा सबर करो भाबी बिलकुल टेंचन मतलो डॉक्टर्स आ रहे हैं भाईया भी आ जाएंगे बिलकुल टेंचन मतलो जीजु को फोन किया है वो निकल गये आव बेटा यहां मामा जी मेरे मा का आं गई दस मिनिट में आ जाएंगी बेटा फिकर मत करो ठीक है नमस्ति कोई टेंचन की बात तो नहीं है ना तुम चिंता ना करो नॉर्मल डिलिवरी होगी कॉंगरेस जी लड़की हुई है थाइंक यू डॉक्तर बहुत खोशी हुए बेटा तुम्हारी बेहन हुई है अंदर जा कर देखा जाओ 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 के जाओ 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 कार? अब तक इतना रो रही थी ना तुम्हारे आते ही रोना बंद कर दिया अपनी बहन का हमेशा इसे ध्यान रखना पिंकी प्रामिस कि अपयर यह जले अपनी अपन इसा आता किकल अपना आते है कि अपनी फराओ बंद करेंश अपनी बंद यह यह बामिस प्रामिस उन्द प्रामिस अबदाव से यह यह प्रामिस यह मस्ली वारक दे यह कटोरा वारक दे यह बख्सा भी वारक दे इसको टाके मुझे दे आई आप इदर दो ते ओ मुझे दो लाओ यह साब आगे नमस्ते साब यह से पकड़ यह मश्ली बहुत जल्द आपके हाथों में होगी काम होने के बाद बाकी के पैसे मिल जाएंगे हुआ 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 है आज इकना जड़ी है ते तो अच्छ नाहीं है बाई उठा ले गया हमें ये दो मश्ली एक साथ नहीं चाहिए अकेली मश्ली चाहिए सबर रखो एक चाहिए बोल आई एक चाहिए मेरे ने भी एक चाहिए बोल सुनिए जरा वो देंगी क्या झाहिए कर दो कर दो कर दो झाल, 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 झाल. ए, तु जंदिकारी लेकरा, हाँ, ठीक है, आटमुल्सक्राइडंट हलो हां प्लेट रहा है रहा है पलेट वहां रख रहा कर जूस्त के लंग अच्छा स्फ लाइटा गई क्या अबिटा अबिट आ अबिटा फ्लाई अर्हें यह पर अपना बंदा दिखा लेविधिन दे रहा यह लिए कि नचल नचल थे। झांद कि पिरkek कि यदक किeren में भी चांद ऑ限 वर लग'll कि उवलाओ स्था डंबर आड़े कि अवरल को की फिन विने संग लम आठे कि रिभी यद कि उड़े हाँ आगया आप रखो 15 मिट में आजाएगे अरे कितना टाइम लगता है सब वेट कर रहे हैं भूरत निकल रहे है चल चल कार में बैठ चल्दी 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 स्टाट कर कि अग्या रहे है कि अग्या थार भी कार में सिर्फ तुम्ही कपड़े बदल सकते हो तो क्या करूं टाइम नहीं है अग्या देखो मेरा बेटा आहीं गया यह कितने दिन हो गये उसे देखें अगे कि अगे आगे अगे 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 वार्चे अगे चल्दी नजर उतारती हूंग्या लोगों कीजा इसकी नजर उसकी नजर सब उतर जाएं कितने दुबले हो गए हूँ अब देखाना कैसे रूट गई है वो छोड़ो ना मैनेज कर आप लोग अपनी बातचित बात में कीजेगा मुर्थ का समें बिदा जारा है जलती आए जलती आए यह जमान विवाह के लिए श्रावन्त रितिया के दीन मतलब ठीक आज कही दिन त का श्योब महोर्त है ठीक है तो यही तै रहा ठीक है जजमान मैं लगन पत्री का पढ़ रहा हूं आप लोग सुनिये श्री रस्तू श्युभमस्तू अविग्णमस्तू स्वस्ति श्री चंड्रमाने ना श्री विकारी नामा संबत सरे वर्शारितु श्रावन शुद्ध द यूर्गु ने तै किया है जो सर्वसम्मत्ति से स्विकार्या है जिस चीमन मागना दिपते नमा हाँ वूम स्वस्तिना है फ्रोव दश्रवाह स्वस्तिना खूशा विश्व वेदा स्वस्तिन स्थाट श्ताट योरे एक दूसरे क्वापूटी पैनाओ बीठी चलो ओमेक्तनताय वित्मै वक्त्नुंडाय धीमै तन्नो धन्ती प्रचोधयात् कर दिंगेशमेंट के दस तिन पहले आने को कहा था दस मिनट पहले आते हैं क्या प्लीज एक्चुली अरे बात तो सुनो अब शादी होने तक यही रहूँगा जा, मैं तो नहीं मानूंगी प्रॉमेस शादी होने तक मैं यही रहूँगा, ओके अब मुस्कुराओ ना चल ठीक है जो मैंने घड़ी मंगवाई थी बुलाए क्या लास्ट टाइम जब मैं घड़ी लेकर आया था, वो कहां गई वो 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 घड़ी खो गई खो गई क्या जिसे गिफ्ट की वैल्यू नहीं उसे देकर क्या करेंगे सॉरी ठीक है रो मत पताता तू मैंसी ही रोगी तुम्हारे लिए सेम घड़ी लिगर आया हूँ येलो थेंक्यू भेया हाँ बस बस ओके क्या हुआ क्यों अब तक सिग्रेट नहीं छोड़ी क्या हरे मैंने कपकी छोड़ दी सिग्रेट हाँ पापा पापा आप बोलो ना ये संबल के जल जाएगा वैसे एक इंग्लिश पोहिट ने कहा था इस फार बेटर दें दे रिलेशन्शिफ इपल अराउंड यू उस्ने असा क्यों कह था मुझे था बिल्कुल समझ में नहीं नहीं आया और बताए बिन आने बाले और तुम चली जाओ कहने पर भी लास तक रहने बाले एक सिग्रेट ही होती है इतना लंबा मतलब है मुझे तो समझ भी नहीं आएगा लिखने वाला समझदार है इतना ही काफी नहीं है क्या पढ़ने वाला बयोकुफ हो तो चलेगा एई अरे अरे कौन होगा अंदर कोई भी नहीं है अरे अभी कौन हो सकता है अंकल जी हुए तो तो पिर तू जा के खोल तू खोल हम दोनों मिल कर खोले क्या बातरूम किसका है तू ही खोल हैपी तू का जा रही है इधर आना तू बता दे ना अगरबती चला रहे थे अरे अरे बातरूम में कोई अगरबती चलाएगा तरके मारे बता नहीं क्या-क्या बोल रहा हुए अरे इस टाइम पर तू नहां कैसे अरे किसने देख लिया तो अच्छा नहीं होगा अरे रुग जाओ मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ है ना तुम जितने दिन नहीं थे ना मुझे भी ऐसी लग रहा था कॉलेज में तो कितनी सारी बाते बनाते थे नेहा मैं तुम्हारे बिना एक साल भी नहीं रह पाऊंगा पांत साल पांत साल हो गए तुम्हे एक बार भी मुझे से मिनने के लिए इंडिया नहीं आये ना उपर से मुझे एरपोर्त पो आने के लिए भी मना कर दिया और तुमने नहीं यॉयस में रहने के हर नोज मैंने बहुत भाट भाट मिस किया समझ गई तुम्हे एक चीज़ बताओं क्या चला गया? अच्छा बैसे दीवार कुदनी की आदग गई नहीं तुम्हारी हैपी अरे आकर सोचाओ अरे क्या हला मचा रहा है ये आरा हुरुक अरे अरुक अरे क्यों भोक रहा है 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 क्या हुआ चल चल सब सो गया है यार चल अरे क्या मस्ति कर रहा है भर अरुक लड़ तुम्हाओ वजयाँ हुआ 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 है प्रिया क्या हुआ प्रिया मैं तुम से पूछ रहा हूँ मैं प्रेग्निन ठुप भीया तो इसके लिए फांस ही लगा लोगी इस बार में शादी के तीन मेंने बात बताती तो पूरी घर में त्याहर होता ना तो मुझे एक बार फोन दो अपना रवी के साथ बात करता हूं मैं कुछ समझा नहीं जुविका नहीं है भीया तो फिर कौन प्रिया बोलो प्रिया माँ पापा से तुम्हारे सास ससुर से चाहो तो जीजु के पैरों पर गिर कर मैं मना लूँगा वो कौन है बोलो प्रिया मुझे नहीं पता भीया कोई बात नहीं है प्रिया मुझे बताओ मैं देख लूँगा मैंने कहा न मुझे सच में नहीं बता भीया तुम किसी पाटी में गई थी वहां कुछ हुआ था क्या कुछ भी हो प्रिया मुझे बताओ मैं कह रहा हूना कि मैं देख लूँगा जाहे कुछ भी हो मुझे सच में नहीं पिता, पहया मैं तब से पूछ रहा हूँ ना बार-बार एक ही बात कह रही हो कुछ भी हो, देख लूँगा, मैं कह रहा हूँ ना एक लड़की जानकरी के बिना कैसे प्रेगनन्त हो सकती है तुम बोलो मुझे कुछ नहीं पता एक लड़की उसके जानकारी कि बिना प्रेगनन्ट कैसे हो सकती है पता है बताओ प्रिया मुझे सच में नहीं पता कैसे हुआ ये क्या हुआ है इतना अर्जेंटली क्यों बला है प्रेशन का नाम और आपका रिष्टा लिखिए हम ब्रदर लिख रहे हैं लिखो मैं जब से आपे हैं हूना सबको वही लिखते देखा हैं सुनो एसक्यूज मी ब्रदर नहीं प्रदर लिखिए शी इस माइव खुआ यह सर्या है शुआ आप जो हुआ गलत है लेकिन कर बेख्या सकते है इस बात को किसी को बताने के जरुवत नहीं है तुम कर जा हमें अभी आता हूं हुआ है रो मत भी दो मत हा रहा हुआ हम क्या हुआ बटी रो क्यों यह यह इस एक्या हो गया है हम लोग है ना तुम्हारे साथ, ऐसे नहीं रोते हर लड़की से सब्सक्राइब जाने से पहले रोती है तुम लोग सब क्यों रो रहे हो अब है हय पापा साइर कियोन रोला यह उसे रूख मान छाण आप चलुआ और है अद भी चलिए हाई है अद आये आई-अइन आप माव भी आये MA MA जी सभी को ले जाए यल्जा हुआ आये नमामा जी आपचलिए मैं देख लूँगा मैंने कहा ना आप भी मा असल में तुम्हारी कारण दोना शुरू हो गया पापा जरा बताओ मैं रेड़ी करके लिया आता हूं ना अब अभी उससे के बारे में सोच रही हो उस सद में बहार आजाओ गुजराओ अदी भूल जाओ और आने वाले बले कल के बारे में सोच तुमज इस गर में जा रही हो प्यार से ध्यान रखनेवा पती हैं कल से तुम्हारी नई जिन्दगी शुरू होगी मुझ پर भरुसा रखो. तुम्हारे साथ जिंदगी भर रहने वला इंसान तुम्हारा साथ दे रहा है. अगर वो साथ नहीं देता तो बात समझ में आती है. तुम्हारे रोने के कारण अगर हम चिंतित हो जाए तो ठीक है. देखो. तुम रोरियों तो वो कितना चिंतित हो रहे है मरने के लिए एक बड़ा कारण है तो काफी है प्रिया पर जीने के लिए एक इंसान का प्यार भी काफी होता है और तुम्हारे पास तो दो दो परिवार है बात को समझो प्रिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो अरे देखे रोहे मत चुपो चाहिए देखो कितनी अच्छी लड़की अरे देखे लड़की आगे मा मा मेरे बहन की शादी है मा छिषू ऐसे रहो कितोंगा ढ़को मैंना कितनी सुनदर ल़करी है सुन्वे कतिक आजihat किग उड़िया अन्दाज था जोधा सुन्वे कतिक आज प् будет आज था जोधा सब की प्यारी थी दूलारी उसके जैसा न कोई पुम बुम बढ़ JEFF तुम्दा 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 तुम्स है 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 तुम्दा निए है सद्धार सेंक युपर है रुखने वाले शादे के विद्धाई तक पहुंचा दिया है तुमने जैसा कहा है, वैसे सब भूलकर हैपी रहने की कोशिश करूँगे पर मेरे साथ जो हुआ तुम खोश रहोगी ना? जाओ प्रिया जाओ पर कर दो जाओ वाल पहक जाओ अधर फेक इदर फेक थेख इदर फेक थेख थेख़ थेख ना? इदर दे अभाउत थेख इदर क्या शॉट मार थे पकड़ पकड़ ला देना कि अमें ठीक से मारना आउट कर इसको अरे मिश कर दिया यार है याश तंप का लेके जा रहे हो हम खेल रहे है जायार को आढ देक्ग भी सोगल अगर कर दो आई यार शायाओ कर दो कर दो आ, थ। एह पूने ठेको दो एह देखे ना आजाओंगा ना इसको आँ यह पिलिए खेता हे वह डुआ ही ससते हैं, क्रीफोफे में सभै आपे हैं कि जड़ा । हुआ कि जवरा सुने हिर टेह में हुआ। ए हुआ थे हुआ थी हुआ हाग हाग है हाग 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 अँटे पुराही हो वार जो और एक पुराही हो अवर तो अजह मुड़ कर अवर जुल इसे पेच्छानता है नहीं पता भाई हाँ याद आगया प्रिया इस लड़की गरम प्रिया है ना बहुत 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 अच्छी लगती थी पर उसके अलाव और कुछ नहीं जानता है मैं सच कह रहा हूं मैं उसको अभी मिला भी नहीं बात भी नहीं कि मुझे छोड़ दो प्लीज सच भी उसके अलावा अमारे कॉलिज का एक सीनियर था जो उसकी पीछे पड़ा था बोलता था वो उससे प्यार करता है क्यों मार रहा है क्यों मारे क्यों मारे अरे, क्या चाहिए तुझे? इसे पैचाना? यह लड़की? पैचाना क्या इसे? कॉलेज में इस लड़की के पीछे में पड़ा था यह सही है लेकिन कितना भी ट्राइ करने के बाउजूद्य ही पठी इसलिए मैंने इससे छोड़ दिया प्लेस पुझा छोड़ दो और एक लड़का फेस्बुक पर उसे बहुत डिस्टरब करता था भाया गंदे-गंदे मैसेजस भेचता था उसे ब्लोक करने बदी दोबारा दूसरा अगाउंट से उसे मैसेज भेचता था हुआ है अध्या अध्या हुआ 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 पूर हुआ अध्या प्रॉब्लम कह अध्या हम ढ़े अब हम लोगो पुआ पहर झाँ खाँ ुप पिल्वाने नहीं तुटूंख टुट। आगाएगर मुट करेंगर कर दो आप तराद आप वजो करेंगर आप यह लड़की को नहीं जानता है? इस लड़की को पैशानता है इस लड़की का नाम प्रिया है आप तो बता दिया मैंने इस लड़की को मैंने मेसेज करना कपका बंद कर दिया सच बॉल सच तो कह रहा हूँ सच सच बता इतने ही पता है मुझे बहुर सब करो सर एक मिनिट रुखो यह दखो मेरे एक भी मेसेज का रिप्लाई नहीं किया इसलिए मैंने उसे मेसेज करना हमेशा किले बंद कर दिया मैं बिल्कु सच कह रहा हूँ सर मेरी बात पर यकीन करो अ अरे बेटा यह क्या इतना खून कैसे क्या हुआ इतना खून बह रहा है और क्या कुछ नहीं हुआ चलो हॉस्पिटल जा मा ऐसा कुछ नहीं हुआ यह कह रहा हूँ ना चुप चाप मेरे साँ चलो तेन दिन के दवाई लिकर दे रहा हूं, ले लेना ठीक हो जाएगा मैं अभी आता हूं माँ संभल कर हलो हलो हाप बोलो निया सुनो ना, तरी फ्रेंड शुर्थी का बर्दे है सब लोग कह रहे हैं कि हम दोनों को आना जाए मैं आज निया पाऊंगा, तुम चिली जाओ हे ऐसा क्यो मैं आज निया पाऊंगा, कह रहा हूं ने यह अभी तुम कहा हूं हॉस्पिटल में हूं हॉस्पिटल में क्या हुआ कुछ नहीं हाथ पर छोटी सी चोट लगे तो मा टेंशन में ही भाऊ मेरा नाम केवती है ममे बापा मुझे माफ कर दो मैंने कोई कलती नहीं की है ना मेरा कोई बॉइफरेंट ना मैं किसे के साल गूमी पर डॉक्टर ने कहा कि मैं प्रेग्णन हूं कैसे हुआ मुझे नहीं पता क्या करो अब रास्ता समाज नहीं आ रहा मेरे पास एक ही रास्ता है बेटा मा तुम आओ इस लड़की को हमने अभी देखाता ना मा तुम चलो आओ मा चुपलाओ मा कुछ नहीं होगा आओ पूलेगर टैक्सी आओ मा मा बैठो ना संभाल के आओ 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 भाया पानी की बॉतल है वो लड़की कैसे हूँ पहले प्योग मा पानी प्योग आराम से मम्मे पपा को मुह नहीं दिखा पाऊंगी किसी भी तरह मेरा एबॉर्शन करवा दो ऐसे डॉक्टर से उसे कहते में ने सुना था तुम्हारे साथ कोई होना चाहिए तभी मैं एबॉर्शन कर पाऊंगे ऐसे डॉक्टर कह रहे थी मच्चिया अगर ऐसे जान देने लगी तो हम जैसे माता पिता कैसे जिएंगे बेटा क्या होगा उनका जो अपने बच्चों को अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते हैं क्या कहूं बेटियों का अच्छी तरह से पालन पोशन करना यह कोई मामुली बात नहीं है अगर हमारे साथ है मा रुक जाहो मा हमारी प्रिया सोना है ऐसी परिस्तेती अभी आने नहीं देखी हुआ राइटर जी है क्या हाँ वो रह नमस्ते सर सर मैं हूं कंगा बेठो बेटा पिताजी ने फोन किया था सारी फॉर्मलेटी फूरी हो गई है अभी पेपर आएगा तुमस पर साइन कर देना बाकी हम देख लेंगे अरे चाय बोल रहे जबर्दस थे बिटा बहुत हासी आ रही है सर कल रात से मेरी बेटी लोट कर नहीं आई है मैं तोड़ा बीजी हूँ चार सो दो क्या है देख सर कोर्ट में इसे सब्मेट करने के लिए जा रहा हूं सर 692 इनका देख लेना सरा सर मेरी बेटी का मिसिंग केस है इस टाइप के मिसिंग केस इस राइटर साब देखते है राइटर साब सर कल शाम से मेरी बेटी ला पता है सर कल शाम से मेरी बेटी घर नहीं आई है सर हमारी बेटी नहीं मिल रही है और आप मोबाइल में विजी है तुम ज़रा रोको ये लिजिए आपकी बेटी का नाम, आपकी बेटी का फोन नमबर, आपके बेटी कौन से कॉलेज में पढ़ती है, उसके कौन-कौन से फ्रेंड्स हैं, उनके नाम, उनके फोन नमबर, उनके अड्रेस, इसमें सब लिख दीजिए इंक्वारी करेंगे, आपकी बेटी अगर मिल गई, तो आपको इंफॉर्म करेंगे, अहां ठीक यह है सर, थोड़ा जल्दी ढूने, आपको ठीक से सुनाई नहीं देता क्या मेडम, कहाना आपकी लड़की मिल गई, तो आपको इंफॉर्म करेंगे, बस वो बात नहीं है सर, बता दिया है, वो लड़की है, चलो चलते है, सर जाए, घास खाने वाला जानवर कम से कम दूद तो देता है सर, रिश्वत लेकर उने उनकी बेटी मिल जाएगी, ऐसा कम से कम भरोसा तो दे सकते थे न आप, यही आपके घर हुआ होता तो, क्यों बेटा सोशल रिस्पोंसबिलिटी ले रहे हो, पुलिस वाले के सामने बैठकर फिल्मी डायलोग मारने का मन कर रहा है, हर इंसान से मैं पैसे ले रहा हूँ, मैं पैसे ले रहा हूँ, बोल रहे हो, लेकिन देने वाले के लिए तो कुछ नहीं बोला तुमने, आज कल मिसिंग कम्प्लेंट्स आते हैं, ये पूरी फाइल देख लो, कोई आता है, मेरी कुतिया गुम गई, कोई आता है, मेरी बेटी गुम गई, कोई आता है, मेरा बेटा गुम गया, ऐसी कम्प्लेंट्स लिखवाते हैं, और हम लोग खाकी पहने हुए कोवे की तरह, काओ काओ करते अरे रे कॉंस्टेबल जी आप हमारी बेटी की तलाश कर रहे थे क्या आपको कंप्लेन लिखवाई उसी दिन रात को मेरी बेटी वापस घर पर आ गई आपको इंफोर्म करना हम लोग भूल गए सोरी सर और फिर फोन पर जोर दोर से हसते हुए फोन कट कर देते हैं बेटी वापस आई तो हमें नहीं बताना चाहिए कंप्लेन लिखवाना जरूरी समझते हैं बताना जरूरी नहीं समझते हैं बुद्धी हमें नहीं जनता को नहीं है हर इंसान हमें गलट ठेराता है एक और चाहे लेकर आठंडी हो गई सर, साइन चाहिए लिक्षा, अनवान देफल जाना है हेलो, मैं डिपार्टमेंट से कॉल कर रहा हूँ आपके बेटी मिसिंग ऐसे कंपेंट दी थी ना, क्या हुआ? सर, उसी दिन मेरी लड़की वापीस आगे थी, और जिस कंपेंट के बारे में मैंने तुम्हे बढ़ाएं आटो, आटो, प्लीज रुको, आटो, भाया रुको, रुको भाया रुको ना, प्लीज, सर, सर बेटा, मेरी बेटी हॉस्पीटल में है, वहां तक छोड़ दोगे क्या, बढ़िए बेढ़ो थैंक्स बेटा, ओमनी हॉस्पीटल प्लीज अरे कुछ नहीं है, छोटा प्राब्लम है, हाइपोग्लेसोमिय कहते है इसे, ज्यादा फिकर करने की सुरोथ नहीं है, बॉड़ी में शुगर लेवल जब कम हो जाता है, या फिर सोडियम लेवल अचारा कम हो जाता है, तब ऐसा होता है, लड़की को अच्छे से हल्दी खान ठीक मैं जेता हूँ, हलो सर, उस दिन क्या हुआ था, एक्चुली उस दिन मैं आनंदगर के बस टॉप पर वेट कर ले थी तो बहुत वीक्निस महसूस हुई सर, ऐसे मैंने आखे बंद कर लिया, उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, उठके देखा तो बीश रोड के पास एक हॉस्पिटल में थी, कौन सा हॉस्पिटल, रेडना हॉस्पिटल, सर, नमस्ते, सर, आप, मैं, किर्थी के बारे में बात करने के लिए, बैठो, सर, आपके बेटी कीर्थी, पानी पीना चाहोगे, यह ग्लास पानी लाओ, आपके बेटी के बारे में बात करने के लिए, पहले पानी पीलो, किर्थी की मौट से पहले, तुम चले जओ बेटा, वो बात नहीं है सर, मेरी बात क्या, जा बात नहीं है बेटा, मेरी बेटी किसी के साथ गौंती थी, और वो पेट से भी थी, फिर उसने हमें दोका दिया, यही कहना चाहते हो न तुम, तुम से पहले यहां पुलीस आकर गई, उन्होंने भी यही कहा, रोज सुबह मेरी नींद खुलते ही सब यही सवाल पूछते है, रोड पे चलने वाला हर इनसान मुझसे यही सवाल पूछता है, सुन सुन कर मेरे कान पक चुके है, मैं दुखी हो चुका हूँ, आखिर तुम यह सब क्यों जानना चाहते हो, उसके बारे में जब तक, हर इनसान तरह तरह की बाते नहीं बना लेगा, तो नींद नहीं आएगी क्या, यह क्या है सर, यह मेरी बेटी की रिपोर्ट है, जब तीन मेने पहले वो चक्कर खाकर गिर गई थी, तब किसी नो उसे हॉस्पिटल में एड्मिट करवाया, उसी से संबंधित रिपोर्ट है यह, मा, मैं जब यूएस में था, तब प्रिया हॉस्पिटल में है, ऐसा आपने कहा था, क्या हुआ था? हम, बस, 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 देखो, खाना ठीक से न, खाने की वज़ज़ से चक्कर आकर गिर गड़ी वो, तुम ठीक सिखाओ, जी कही है, हाई, तीन मैंने पहले, कोई साधना नाम की लड़की यहां पर एड्मिट होई थी, एक मिनिट, एड्मिट होई थी, किसे ने एड्मिट किया था? एमर्जेंसी में एड्मिट हुई थी, एमर्जेंसी मतलब यूज्वली एम्बिलेंस लेकर आते हैं, एम्बिलेंस के डिटेल्स दे सकते हो क्या? आप पुलिस है क्या? अंजी नहीं, सॉरी जी, डिपार्टमेंट के अलावा हम बाहर वालों का इंफिमेशन नहीं देते हैं, एक हफ्ते पहले लक्ष्मी नाम की किसी लड़की को यहाँ एड्मिट किया था? एम्बिलेंस से लेकर आये थे, एम्बिलेंस देटेल्स आप कुछ दे सकती हैं? सॉरी सेर, हम डीटेल्स नहीं बता सकते हैं, एक हैं नहीं लुक्त नहीं करने हैं, पांच महेने पहले मोनी का नाम की लड़की यहाँ आड्मिट हूए थी? वन मिनिट, फाई मुन्स अगू? यह एम्बिलेंस से लेकर आये थे, एम्बिलेंस मे क्या? यह सर्, यह सर्, यह सर्. कि अज़िए बात सुन कल का दिन मुझे सही नहीं लग रहा है काली का दिन सही है कल सब के सब विसरजन की जल्दी में रहेंगे कल एक मचली को पकड़ नहीं होगा मैं बोलो नहां मैं बाद में कॉल करूग अगर कुछ बात नहीं है तो क्यो मुझे इनी बार फोन कर दिए अन्हीं वैसा नहीं है प्लीज सर, रास्ता खाली कर दीजे प्लीज प्लीज उस तरफ चलिए शूती कहा है रास्ता क्लियर कर दीजे मैणम, सर ओल क्लियर, ओल क्लियर एक्सक्यूज मी हाँ, बोलिये यहाँ एक वाइट्रिस पैने हुए लड़की आया थी आपने देखा क्या कि अब तक उसे लेकर क्यों नहीं आए यह वस्पितले कि बिल्कुल एंबिलेंस पे मैंने नाम देखा अपनी आंखों से देखा था बिल्कुल देखा था हलो टेकनिकल डिपार्टमेंट कहा है उस तरफ सर शाई साइ सर को जो भी इंफार्मेशन चाहिए दे दो ठीक एक एक मौल के दूसरे तरफ समंदर है शहर में हर जगा वी सर्जन की भीड है मेरे मुताबिक उनके पांच किलोमेटर से ज्यादा जाने के चांसेस नहीं है मौल से सब डिरेक्शन में पांच किलोमेटर का सरकल बनाओ क्या सर मौल से सब डिरेक्शन में एक पांच किलोमेटर का सर करें अब अब लोग दसपना से लेके जगदंबा जंक्शन की तरफ जा रहे हैं ओके यहीं पर हूँ और अब अब एंबूलेंस को क्यों रुका रहा है वह तु अरे वह बाई नहीं है शुरूती इसमें नहीं है अच्छा अभी एक अबूलेंस ने सिटीपुरम जंक्शन क्रॉस किया है ओके जा रहा हूं सुनो संपत्विनाय टेंपल से लेफ ले लो और फ्लाइओवर पे जाओ फ्लाइओवर ओके वो तुम्हारे सामने ही है हाँ बस सौ मीटर की दूरी पर है जागा हाँ सौ मीटर की दूरी पर हाँ है खोलो रुक जाओ निहा इसमें भी नहीं है मैडम रेल्वे सेशन के पास अच्छा रेल्वे सेशन की तरह फेक और आम्बिलंस जा रही है नहा लेव लें लेव ले लेव ले ले लेव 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 ले लेयव वो तुम्हारे बहुत पास है अच्छा त Mins Good बहुँए रती नहा इसमें भी नहीं है अलीपुरम जंक्शन पोस्ट के एक एम्बिलेंस बहुत देर से रुकी हुई है इसमें कोई भी नहीं है ओ भाई कौन है तू मौल से जिस लड़की बलाए वो कहा है कौन सी लड़की मेरा काड़ी खराब हो गया मैं कब से इधर ही हूँ लिसल लिसल हाँ बुलो रोजल की तरफ एक आम्बिall楽से जा रही है ओके जा रहा हूँ राइट लेड़ो राइट पे वहां से स्टेट जाओ यहां से लेफ्ट लेफ्ट लेड़ो लेफ्ट क्या वहां से स्टेट जाओ अरे, वाय है वी इस टॉप्ट? निया यहां पर डड़ एंड है कुछ तो सोचो, अपने पास टाइम नहीं है अच्छा सुनो, अम्बिलन सिग्नल के पास रुकी है, प्लीज मेक इत पास्ट, गो! ठीक है, जा रहो हूँ! अच्छित इस वोड़े झाल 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 कि अबुलो निया अबुलेंस वहां से आगे बढ़ रही है अरे रुको अबुलेंस से तुम आगे चले गया हो कि अबुलेंस तुम आगे किसे जा रहा हूं तुम आगे चले गया हूं तुम्हारे आगे कुछ भी नहीं है अबुलेंस तुम्हारे तीशे पीछे जा रही है कि अबुलेंस तुम्हारे राइट से आगे जारी है तुम हिल भी नहीं हो गज कि अबुलेंस तुम्हारे पारे तुम्हारे पष्ब्ंदर आण àsबया। ढश्मर की एंदर आण फिल एंदर भाले मेंदो! दोले में दूँए! यार! बापी को नष्ट करे यब दूखु तुमारे बापी का नाश करे कुट्ने दुरोके तुक्ति नहें बापिको ! शुट ! अगिरी पाजर कर दे तू शाक्तिको दिका ! एए ! लक्तायकोर बड़ी मचली है ! अब त्यांदी कानो ! एए ! इसको भी काज़ेंगे अच्छ ! हाँ ! जोले कानाई ! अस्वाथामा ! अस्वाथामा ! अस्वाथामा ! कोई तेरे जयसा तुद्धाना कोई विजाई तु है तेरे जयसाना है कोई शब दुपा नाश करे फीर कुपड़ा शब दुपा नाश करे फीर कुपड़ा सब्दा तु दिर में ले लोग की लख्शा करे रट्ने की रह पे चलत को जाना कर दो कर भाए कि बंपजड़ meters हिए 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 है फाज्से चल तर नहीं झाल नहींजर हु इससा कौ सeder नहीं झाल से टाए हुए इस खाल करदा है इस लड़की को जानता है इस लड़की को उठाने वाला मैं हूं सर वैसे दिने के बाद छोड़ने को कहा छोड़ दिया मैंने छोड़ने को कहा क्या समंदर मा की किसम खातो सर और मजो को सी बता किसने छोड़ने को कहा इसने बोल किसने इसने बोल इसके पीछे किसका हाथ है किसका जोड़ने इसे की इस्टाल गशार है किसम इसने नगि इसने इस दिने के बाद छोड़ने को कहा छोड़दिया मैंने शमंदर माखी किसम खातो सर और पर गिए नहीं केस था अधिल्टर साथ एक पोस्कॉटम केस है एमर्जन्जन्सी है देख लीजिये न आफर 6 पीम पोस्कॉटम में नहीं करता पता ना आम सॉरी सर्थ प्लीज सर्थ थोड़ा अर्जन्सीए प्लीज सर्थ जज की वेट ए सर् एक रड़ी करो Bodies get heavier after death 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 एंदायां एंदाता णेट कर दो से ढमसु dependence on डते स्सेरीव खरी की किरह ख cyclist कि लग जए वा – नहीं रहाव खर नहीं व्हीं थित झाल थोड़ा और मुझा होती तो आच्छा होता क्या लाश के साथ इंसान की इच्छा पूरी होनी जरूरी है वो जिन्दा हो या लाश हो कुछ फरक नहीं पड़ता हावस पूरी होनी चाहिए कुमार आँ मैं आगया आगया चलो आगया आगया देनियल पावार अरे गदे के बच्चे आया हूं कह भीना जा क्यो रहा है तुम बोलोगे तो ही मैं लिखूंगा ना इतना बड़ा इंसान जब जा रहा है तो बोलने के क्या सवरूत है चाचा लिख लो जोजब माधब आँ जा रहा हूं चाचा जी ये सब क्या है सब आने की बद करके जा रहे हैं समुंदर हमारी मा के समान है रोज सुबह सुबह उस माँ पे विश्वास करके समुंदर में मचली पकडने जाते हैं किसी दिन समुंदर मा अपने पसंदिदा इंसान को अपने गर्भ में छिपा लेती है जिनकी जरूरत नहीं उन्हें समुंदर से बाहर फेकती है हम मचलियों को पकड़ सकते हैं, पर समुंदर की आंधियों को पकड़ नहीं सकते न, बेटा? इसलिए रोज कितने लोग आते जाते हैं, गिंती करते रहते हैं, वैसे तुम कौन हो, बेटा? मैं इलेक्शन सर्वे से आया हूँ, चाचा, आपके यहां कितने लोग हैं पूरे? यहां कुल मिलाकर 390 लोग रहते हैं, उन मेंसे 207 लोग तो मच्छुआरे ही हैं तो फिर सभी लोग समंदर से आ गए हैं क्या? यह रो दादा, चो मसली आपने वांगी थी, जाकर माजी को दे देना अरे रामू, वो दाविद, रवी, चंदू, आरिया दो दिन से दिखाई नहीं दे रहे हैं, तुम्हें समंदर में दिखाई दिये थे, क्या? मैं समंदर के, उस तरफ गया था, वो दूसरी तरफ गया होंगे, मुझे कुछ ने बता ठीक है, पूरा बारह लोग आना चाहिए, यह लफंगे कब आएंगे, तुम्हें काम करो बेटा, कल सुबह सुबह ही आ जाना, और अपना काम कर लेना, चलता हूँ बेटा हुँ, बोलिये दादाजी, वो लड़की, नए रहने दो, आज का हो गया, बात वो नहीं है, हमारे लोगों को किसी ने अबुलेंस रोक कर मारा, ठीक है, घारा, वोन लोगों को भी लेके आ, कौनो बेटा तुम, सर, शिवशक्ती ट्रावल्स, पीछे वाली बिल्डिंग है ओके सर, तैंक यू, चलो, यही है वो, नवस्ते मालिक, आप यहमारे भगवाने सर, आप कही कारण हमारे बच्चे कौनेंट स्कूल में बढ़ रहे हैं, हाँ, फर्स्ट टाइम सभी मिलकर घर आए है, आओ, मिलकर खाना खाते हैं, अले, आपके साथ, नहीं सर, इतने दिन मेरे लिए महनत किया, मिलकर खाना भी नहीं खा सकते हैं, गया, प्लीज, बैठो, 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 प्लीज, तुम भी, प्लीज, बी कमफिटेबल, दाद अचे, हाँ, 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 देता हूँ, यह तुम लोग के लिए स्पेशली बनाया है, खाओ, कमउन, कमउन, हम, खाओ, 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 शर्माओ मद, खाओ, असल में क्या हुआ है, मालूम नी सर, उसको दबूर भैचेंद भी नहीं है, जोर से आगे टक्कर मारा, हाँ सर, मैं समझ गया, इनके साथ अच्छा रिष्टा बनाके, उन्हें मरवाना है क्या, आप बिल्कुल चिंता मत किजिए सर, इस बार उसे छोड़ेंगे नहीं, मार डालेंगे, हाँ हां, मार डालेंगे, मार डालेंगे, खाओ, उसे मुझ तक पहुछने का जरिया, यही लोग है, इसलिए इन सब को खाने के बात मार डलने का सोच रहूं, खालो खालो, खाने के यह बात ओ, कम आन, प्लीज खाओ अरे, यह चिकन क्यों नहीं लिया खाओ खाओ, शर्माओ मत खाओ खाओ घ्ट कि युर के युव्छना कि युव्छन कर दो गया खुट वि खुट भंधोर कोमिहीं खुट समय कि अारिय को. अधर बोल भंधोर का तुम अईक्षी कि वोंधोर कि ने ड Lacom थारी विंदे व्हाना, भ sानका ऐंगिहीं. प्हूप कर सकता है कर देखा मौत मेरे हातों से अच्छा तू अपने हातों से ही अपने आपको मार देखा यह कितना बड़ा दरिंदा है भगवान सारे कोरूओं की क्रूरता से भी बढ़कर इसकी अकेले की क्रूरता है हे भगवान अरे वो मेरे मामा का बोट है उस पर मत बेठव अरे उत्रलकिको टामा हूँ अरे तू क्या कर रहा है एए छोटे ये बोट किसकी है नमेरे मामा की बोट है उनका खर पताए क्या mid seniors चल इनको दिखा के आते हैं और कितना दूर है यहीं पे है भाईया मामी आपसे कोई मिलने आया है मैं एलेक्शन सर्वे की तरफ से आया हूँ एक बार आप अपने पती को बुलाएंगी वो घर पे नहीं है दो दिन पहले मशली पकड़ने गए थे मेरे ख्याल से एक दो दिन में आ जाएंगे एक ग्लास पानी मिलेगा हां अंदर आये साब आये यह लीजे साब राजमा हां रुक रुक आती हूं मैं आप बैठिये साब मैं आती हूं हूं आती हूं प्लुक प्लुक व्लिक प्लुक बबड़ई व्लुक ।परी को गे प्लुक रई प्लुक माँ हलो बेठा कहा हो मैं बहार हूँ बताव ना आज रक्षा बंदन है ना बेहन घर पर आई है रा देख रहे है तुम्हारी जो तेरे संग काटी राते जीए जो हसी लं है जो तेरे संग बाटी बाते भूने जो हसी सपने दिल में वो रख लिये लं है सारे प्यार के ये बंदन है खुश यो भरा तेरी रक्षा करू मैं सदा तेरी दुआए तेरे साथ रहे तेरे साथ रहे मेरी दुआए सासुमा ये कितना क्यूट लग रहा ना इस फोटो में प्रिया जब पैदा हुई थी तब लिया था ये फोटो प्रिया को उसके पिता से पहले और कोई नहीं देखे इसके लिए दर्वाजा बंद करके पिता के आने तक वही पर खड़ा था वो है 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 अब आने से पले दोर नॉक करके आ सकती थी हमारे बीच पे फॉर्मालिटीज है ये मुझे पता ही नी था सॉरी मेठो मैरे जो गिफ्ट दिया वो पसंद आया देखा निया बहुत बढ़ी है जूट उनसे बोलो जो तुम्हें जानते नहीं है उनसे नहीं जो तुम्हें जानते है वो मैं बिजी था इसलिए दिखा नहीं देखा तो नहीं बोलना चाहिए था देखा ऐसा जूट क्यों बोला न उत्च में सी अभी देख लेता हूं लाओ अरे और बास बह planting एयुक्षा है कि इसका में अभी वर्ड बिहेव कर रहे तुम में कहा व्यर्ड बीहेव कर रहाूं निया नार्मल ली तो हूं नार्मल नहीं हो तो नॉर्मल होती तो कहते लिषो गया है हर बात तुम फोन करके बताते हो अभी फोन करती हूँ तो मैं अभी बिजी हूँ बाद में फोन करता हूँ ऐसा कहके गुस्से में फोन रखते हूँ बहन की शादी के बाद अपनी ही शादी होगी ऐसा कहके कितना खुश हुए थे अब वो खुशी किदर है क्या बताओ मैं तुम्हें शादी से दो दिन पहले मेरी बहन मरने जा रही थी यह बताओ तुम्हें शादी से पहले वो प्रेगनेंट हुई वो कौन है यह पता नहीं यह बताओ मैं तुम्हें कुछ बातें प्यार करने वाली लड़की से ही नहीं कुद की मा के साथ भी शेयर नहीं कर सकते मेरे हाथों से मैंने प्रिया का अब ओशन करवाया मौत से भी बड़ी ससा है वो अरे उसके जो गुस्सा है वो मैं किसे बताओ उसके खुश रहने के लिए मुझे चुप रहना प याया आरी में, स्टार्ट हो जाएगा दीदी, दीदी, सुनो ना, आज अब बहुत अच्छे लग रहे हो, तेंक्यू, पर आपने जो डियो लगायन वो बिल्कुल अच्छा नहीं है, आपके लिए मेरे पस अच्छा दियो है, ये लीजे, ये लीजे, अच्छा है, दोसो की ह पर मेरे पास तो पांच्सो का नोट है, मेरे पास छोटे नहीं है, दीदी, थम रख लगी, थम रख लगी, थांक्स दीदी, प्रमुक व्यापारी व्योमकेश रगुपती राजू प्रभावति की बेटी सौम्या का अपरण हो चुका है, पुलिस का मानना है कि ये व्यापार में हो रहे जगडे की कारण हुआ होगा, सुनो, एक बार न्यूस देख लो, शेहर के कमिशनर राजनार ठाकूर खुद इस केस की तहकीकार कर रहे हैं, शेह, क्या जिन्दगी है, क्रोड़ो रुपे का खरचा करे बंगला पानाता है, और एक कप कॉफी भी नहीं बिलाते, ऐसे बच्चों का ध्यान ने रखेंगे, तो बच्चे भागेंगे नहीं, तो और क्या करेंगे, भाई, एक चाय दे ना, एता हूँ, क्यों भाईया, इतने कुछ से में क्यो लग रहे हो, क्या बदाओ भाई, लड़की को गुम हुए, छे घंटे हुए, इतनी देर के बाद कंपलेंट कर रहे है, छे घंटे में तो लोग बार देश चले जाते हैं, इतनी तो समझ होनी चा जाय पीने तक का टाइम नहीं है, ये कोई काम है, इससे तो अच्छा घर जमाई बन जाता है, हैलो नेहा, तुम, मैं सौम्या की फ्रेंड अंकल, आंटी कहा है, उपर जाओ वही होंगे, ओक्या अंकल, बेटा, एक मिनिट, आप, आंटी ने सुबह से कुछ नहीं खाया बेटा, ट्राइटो फीद हर सम्थिंग, ओके, सुनो, मैं उस लड़की के रूम में, हाँ, गट, वो लड़की काउन सा फोन इस्तेमाल करते, मुझे किसे पता होगा, बेट के बगल के सॉकेट में किसी कंपनी का चार्जर होगा, हाँ, दिखाई दिया, एक मिनिट, उसके पास आइफोन है, आइफोन यूजर सभी उनके बैक अप के लिए लैप्टॉप या फिर आइपेड में वो आइकलाउड में लिंक करते हैं, वहां पर है क्या दिखो, हाँ, यहां पे लैप्तॉप है, ओपन करो एक बर, पासवर्ट मांग रहा है, पासवर्ट पासवर्ट पासवर्ट, अब अब बगल में क्या रखा है, डॉल्स, पैंस, के माता पिता के साथ वाले फोटो, लेकिन मा के साथ फोटो ज्यादा है, मा के साथ ज्यादा फोटो है, उनकी मा का नाम प्रभा होती है, प्रभा होती टाइप करो, यह, रॉंग पासवर्ट बता रहा है, पासवर्ट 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 आपके बीटी की परस्टनल चीज़ें जेक करनी है शान्ती हाँ साब इन्हें सोमय के कमरे में ले जा थैंक यू सार चलिये साब यह भी रॉंग पासवर्ड है एक मिनिट लाइन मेरो इंस्टाग्राम जस्टिन ट्राइ करो जस्टिन जस्टिन ट्राइ करो हाँ ओपन हो गया यस अब सारी इंफोर्मेशन मुझे जल्दी से फॉर्वर्ड करो उस तरह मैं साब सव्या के बारे में कुछ पता चला नहीं मैडम इन्विस्टिगेशन चालो है ओके उनकी चीज़ें थोड़ी चेक करनी है या थेंक यू मैंदम हे बेबी कितना समय कहा हो तुम और आते समय रेड बुल लाना मत भूलना आपका कंट्रोल लूं का है उधर सर वो फर्स्ट कैमरा उपन करो हां ओके सर सेकंड खोलो पार्किंग का कैमरा उपन करो हां करता हूं सर लड़की यहीं से बाहर गई है पर हमें ठीक से देखता है CC TV फूटेजे बार चेक करने आपकोन हो मैं मेडिया उनके साथ आया हूं ऐसे हां चली मिरे साथ ठीक है जरा यह कैमरा उपन करना ओके सर यह देखो जरा यह कैमरा उपन करना जरूर रुको जूम करना यह लड़का कौन है यह यहीं सिगनल के पास फूल बेसता है थैंक्यू यह लड़की को देखा है हां देखा बहिया इसे मैंने स्प्रेभी बेचा तुम स्प्रेभी बेचते हो नहीं बहिया उस दिन उस चाचा जी ने कहाता इसलिए बेचा अरे बेका जड़ा यहां ना क्या हुआ चाचा मेरा सीर घुम रहा है यह स्प्रेभी सकते हो क्या तुझे मैं पचास रुपे देता हूं ठीक है दो ठीक से देख यह चाचा जी वही है हाँ यही है भाईया ठीक से याद करके बोल यही है क्या यही है बहिया मुझे ठीक से याद है वह जाग ठेकने वाला और इस पुड़े का क्या संबंध है यह मिला तो सम्झो पुठा मिल गया चाचा जी क्या हुआ बेटा उसी दिन बताया था न मैंने और बारह लोग आने वाले थे सभी लोग तो आ गए लेकिन ड्रवी, चंदू, डेविड, आर्या आए ही नहीं हफता भर बीट गया और उनके आने की उम्मीद भी नहीं लग रही इसी लिए सभी और थें रो रही है आज की गिल देला देने वाली खबर सोम्या नाम की लड़की का अपरन हुआ था और आज इसकी लाश मिली है अपरादी में लाश को पुलिस स्टेशन के आगे ही ठेक कर शहर को हिला के रग दिया है माता पिता रगुपती राजु प्रभावती करोना बंदी नहीं हो रहा ह पुलिस दिपार्टमेंट के लिए ये केस बड़ा सवाल बन गया है ये अपरन एक बड़ी सोची संजी साजी है एह कह रहा था ना पर तुम सुनोगे कहा पुलिस स्टेशन के सामने ही लाश को फेक ना ये को छोटी बात है क्या अबर जानने के लिए से ट्यून टीवी ना का अपरन हो चुका है फुलिस का मानना है कि ये व्यपार में हो रहे जंगडे की कारण हुआ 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 है तुझे ड्रक्स की आदत है क्या आर यू ए ड्रॉग एडिट है तुझे ही पूछ रहा हूँ है ड्रक्स लिया था क्या तुने अलो होट् है क्या कर रहा है शीज़ ट्रॉग एडिट ट्रॉग एडिक्स को नॉबल डोस देते तो काफी नहीं है इसलिए वो होश में आ गई इसने मुझे देख लिया अगर मैं बाहर गया तो मैं पकड़ा जाओंगा मुझे जेल नहीं जाना मुझे जेल नहीं जाना आई नीटु क इसे मैं जिन्दा नहीं छोड़ सकता है जिन्दा नहीं छोड़ सकता है तू पागल हो गया क्या क्या कर रहा है रुको इसे मेरे बारे में पता चल गया है इसे जिन्दा नहीं छोड़ सकता राग डालेगा क्या तो इसे छोड़ दू क्या इसे छोड़ने का मतलब एड्रेस डोर नमबर के साथ दे दिया समझो इस लड़की को अगर मार दिया तो प्राब्लम हो जाएगी छोड़ दूंगा तो यही बार जाने के बाद और बड़ा प्राब्लम खड़ी कर देगी तू जल्द बाजी मत कर सोच दे अफरन करना गलत नहीं है सबूद छोड़ना गलत है इसलिए इसे छोड़ूँगा नहीं तुझे समझा रहा हूं समझ में नहीं आरा मैं जो कह रहा हूं तुझे समझ में नहीं आरा क्या तुझे अलरड़ी कहा राक्षस और भगवान को जिन आखोने देखा उसे और कुछ देखने का हाग नहीं नहीं, पकड़ा जाएगा पकड़ा नहीं जाओंगा कहा ना को ओना तुझे नहीं जाओंगा बात कर रहा हूं समझा शु.. शुट अब है है तो ने बहुत बड़ी खालती कर दी इतने दिनों से लड़कियों को लाकर तेरी जरूरत पुरी होने के बाद उन्हें हॉस्पिडियल में छोड़ देते थे जिन्दा रहती थी इसलिए किसी को कुछ पता नहीं चलता था अगर ये लड़की नहीं मिली तो पुलिस अलर्ट हो जाएगी अब इस लाश का क्या करोगे सिटी के कमिशनर इस समय इस केस की तहकीकात कर रहे हैं दादा क्या है बिटा इस लाश को ले जाकर पुली स्टेशन क के सामने फेग बुली स्टेशन के आगे अब वो घर को ढूंडते होई यहां जाएंगे येस मैं आपका फोन बहुत टाइम से ट्राई कर रहा था लगने रहा था ओ सॉरी मैंने फोन नहीं देखा आपको न्यूस पता ही होगा बॉम देवा रगुपती राजु की बेटी को मार कर पुली स्टेशन के आगे फेग दिया गया उसकी बड़ी को आपकोई अटॉपसी करना होगा ओओ ओगे आप चलिए मैं आता हूँ ओगे थेंक्यू दॉक्टर मनोज कुमार मरने वाले को बचाने के लिए इस शहर में सौ हॉस्पिटल है पर मरने के बाद भले वो सी अम हो या सी अम का बेटा हो उसके लाश को मेरे पास ही लाया जाता है मेरे पूरे करियर में एक बॉडी का आपसी करते वक्त फर्स टाइम मेरे हाथ काप रहे थे एक बड़े रोड से सर पर मार मार के उसका अफसार बुडी तरा बुड़ दिया डेफिनेटली ही नौड़ दिया मार के लाश को पुली स्टेशन के सामने ही फेग दिया मतलब लुक अजिए ब्लुडी कॉन्फिदेंस उसे किसी ने पकड़ नहीं सी लिए खुला चालेंज कर रहा है रेक्वेस्ट आल दो पुलीस पुलीस डिपार्टमेंट को 100% मेरा सपोर्ट रहेगा फ्यूचर में ऐसा कभी भी कुछ हो जाता है तो मेरे पास ही आना मैं डीपस कंडॉलांस तो हर पारेंस अव्यू था पारेंस सार सार चाल तो में अभार्ट हो यू अद आफिशली इंसेन नव उस लडगी को केसी भी तरह ने आई मिलना चाहिए यह गुम हुई लड़किया, साथना, किरती, सौम्या, इन में से हमारी प्रिया भी थी, ऐसे कितनी सारी लड़किया हमेशा गुम हो रही है, असल में बात यह है कि इन में से किसी एक कभी, प्रोफेशनली या फिर परसनल, कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं है, वो लड़की को सिल करा है. वभए कॉलिन में गुम होने वाली क्यूरती, उसे चल वर्ठी करवाया गया, सिता-मदारा में गुम होने वाली साथना को पास के षाह एक या दो लड़किया इस प्रॉब्लम से एडमिट होती, तो में इतना ध्यान नी देता, पर एडमिट हुई हर लड़की इसी रीजन से एडमिट हुई है, और तब मेरा इस विशे पर ज्यादा ध्यान गया, और तब मेरा इस विशे पर ज्यादा ध्यान गया, and then I started researching for this, नैचरली भी अटाइक कह सकते हैं, I'll explain you, 1960 में, रॉबर्ट टिसोजर साइंटिस ने, हाइपो मेसीन की खोच की, उसके खोच करने का में रीजन था, एक इंसान का वेट कम होने के लिए, ये ड्रग्स लेने के बाद, इंसान की बॉड़ी डी हाइडरिशन होना शुरू हो ज इनके शॉट को विडाट प्रोफेशनल सर्विलेंस ले लिया, पर ओवर्डोस होने की कारण हैवी डी हाइडर होकर वो अबर गई, तभी UK गवर्मेंट और वर्ल्ड मेडिकल काउंसिल ने इस ड्रग प्रोफेशनल सर्विलेंस के बिना लेना इलिगल कह कर बंद कर दिया, जहां जाओं वहां रास्ता बंद पड़ा था, एक दूसरे से संबन ना रखने वाले इंसान, मचली पकड़ने वाले मचवारे, शकुनी के जैसा एक बुठा, ये सब के वाले एक नाटक के बात रहे हैं, इन सब को एक ही स्टेज में खिलाने वाला निरिदेशक काउन है, टोटली कनफ्यूस्ट हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तुम्हें क्या, साक्षात अरजुन के आने के बाद भी उसे समझ में ना आया, ऐसा चक्रिव्यो सेट किया है, पर उसे ना समझने वाला विशह यह है कि उसे ढूडने वाला कोई अरजुन नहीं है, ब इस बात की क्या गारंटी है, मैंने उनकी बात सुनकर भरुसा नहीं किया है नहा, आखे, उनकी आखे जूट नहीं कह सकती, हमारे प्रदेश की राजदानी वाले इस शेहर में फिर से एक हाथसा हुआ है, शेहर के बीचो बीच होने वाले वाले वाईजर सेंटर मॉल में, संधय नाम की लड़की का अपरण कर लिया था, और खबर ये है लिए, सर कौन है आप, मुझे आपका CCTV फुटेज देखना है, सॉरी सर, इस कॉन्फिदेंशियल, आपको नहीं दिखा सकते, दस हजार, सर, 11 बचे मेरी शिफ्ट हो जाती है, आप 10 मिनिट पहले आजाओ, मैं इसा क्यों, मैं जैसा कह रहा हूँ, वो करो, सेकंड फ्लोर ओपन करो, रुगो रुगो, इस लड़की को फॉलो परो, ठीक है सर, नेक्स्ट, रुगो रुगो, पास करो, जून करो, ऊस बॉढ्डे को फॉलो करो, उस बॉढ्डे को, फॉलो करो, सर, वहां पर कोई कामेरा नहीं है, पहुँआ, कैसे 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 कैसे, बाके सर, बाक करो, और बाक, और और और, गाना, काषा ऑगो solita. रुक जाओ उसे फॉलो करो फर्स फ्लोर फर्स फ्लोर यहाँ पर कैम्रा नहीं है सर कार पार्किंग पार्किंग में पार्स करो शिवा शुक्ती ट्रैबल्स खैनल रुच्छा शिवा शक्तृट्रवश प्रिषवालब डिढ़ know आखलमी जाओ पीवाल आप दॉक्टर मनुष कुमार है ना? येस आपने सौमया का पोस्ट मॉटम किया था ना? ये उस केस के एरे मुझे कुछ इंफोरमेशन चाहिए आप पुलिस मेर के? नाई सर अपर मुझे है नाम के ड्रक्स के बारे में चोटे इंफोरमेशन चाहिए ओके लेट में मेक अ कॉफी फो यू हम कम इंसाइड सेर आप गदे कॉफी सर हमारे शहर में जो किड्नैप हो रहे हैं और हाइपोमेशन नाम के ड्रक्स का कोई संबंध है ऐसा मुझे लग रहा है सर उस दिन अपने सौमे के बॉड़ी का पोस्ट मॉटम किया था इस ड्रक्स से संबंध है थे कोई ट्रेसस मिले थे अपको? कॉफी पीते वे बात करते हैं हम सेट कौन है वो? पागल है महरने के लिए खुदी आया है पहले से क्या रहा था ना अब क्या करोगे एक्सक्यूज मी सर ये मेरे दादाजी है तो दिन से दिखाई नी दिये है गरवाले बहुत टेंशन में है सुनो बलो निहा मैंने पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर दी है ओके गुड नेक्स प्लान क्या है मैं बताओं निहां सुनो कोई पुलिस सेशन के सामने टेपोली पेग कर चला गया है उन्हें देखा क्या? नहीं तुम अजनली उने फॉलो करो मैं आ रहाँ हाँ ओके कॉफी मतलब कॉफी अलो बेटा मुझे कोई फॉलो कर रहा है तुम टेंशन मतलो जैसा क्याता हूँ ऐसा करोगा ठीक है बेटा आप कहा हो? एवीपी रोट से उश्या जंक्शन की तरफ जा रहा हूँ बेटा उदर से लेफ ले लो ठीक है बेटा सुनो उन्होंने उश्या जंक्शन से लेफ ले लिया है ठीक निहा अब कहार पुछ है कामत रोट पर हूँ बेटा राम लागर जंक्शन की तरफ जाना सुरो भूलूनिहा रामनगर जंक्शन की तरफ जा रहा है अब यह अब इंटर किया है पूर्ट नेहा उसे कोई काइड कर रहा है तुम अजटली महा से चली जाओ क्या हुआ कोई ट्राप कर रहा है क्या मैं लेकिन जैसा कह रहा हूं मैं जैसा करो नेहा पूर्ट के तरफ और उस ट्रक को फॉलो कर गीदा रहा है अब ही राइट लिया ले लिया बिटा स्रेट आजा स्रेट आजा आ रहा हूं बिटा फास्ट आ रहा हूं बिटा स्टाप ठीक है बिटा हाँ मत आज आज दिर आजए का दो आजए बेट हो मेडी को मेरत आज़ा रहा है बेटा वो समने आ गया एहां आज हो जसे आगए Allah पटे जो है बेटा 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 मुझझे बमचा लो ए Ireland के डीधा verse बेटा वो मेरे पास आगया पुझा ट दपार्ञत all कर दों आजे कर दों आजे कर दों एक्नाने ने यह भीना है जो आए यह कार नमर इससान पता है यह तो डॉक्टर मनुछ कुमार कार सर झाल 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 कर दो कि दो जो कर दो… कर दो कि below कर दो कर दो कर दो वेल्कम डॉक्टर मनोज कुमार सफेद कोट में बहुत अच्छा खेल खेलते हो आखिर पकड़े गए पापा कह रहाथा ना नेरी बात बाना क्या बाना बापा बाना बापा बाफ करो दो पापा, इसे माफ कर दो बेटा, आपको जो नुकसान हुआ, वो पैसे से नहीं चुका सकते बेहन, अगर ये बाद बाहर किसी को पता चल गई, तो वो कभी भी डॉक्टर नहीं बन पाएगा, प्लीज, दया करके बाहर किसी को मत पता ना, मना मत कीजिएगा, प्लीज, मारा इसलिए दुख हो रहा है, नहीं, दर्द हो रहा है, एक बात याद रखो, अन्जाने में किया, तो गलती है, और सब जानते हुए भी करना निर्भैता होता है, कितना भी महान इंसान हो, जो गलती की है, वो किसी को पता नहीं चलता, पकड़ा नहीं जाता, तब तक ही लोग उसकी इजज़त करते हैं, इसलिए, गलती पता होने वाले इन दोनों को, कितना भी महान इंसान हो, जो गलती है, आपके साथ मार दिया, जैसे आपने कहा था ना, मैंने बिल्कुल वैसे ही किया पापा, हाँ, दाओ, दादा, अग् जाने में किया दाओ, इस दादा," किसी को मत बता ना दादा," तुमने अगर किसी को बतया, तो में तुमे भी मार दूँना, मैं अनाbbeत वाजाओंगे दादा," किसी को मत आजे ये मत प्लीज दादा," प्लीज, ना आपका बेटा होना, प्यारा बेटा होना, आप मेरा ध्यान रखेंगे ना दादा, प्लीज, दादा, प्लीज. तुने उन लोगों को क्यों मार डाला बिटे? दादा, वो लड़की के साथ जब मैं ऐसा कर रहा था, तो उसने मुझे देखा. इसलिए उसने अपनी मा को जाके बताया, उसने अगर देखा ही नहीं होता, तो कुछ गड़बर नहीं होती ना दादा? सब भी लोग आप जेसे देखके भी अंजान नहीं बनते ना दादा? है? हाँ, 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 हाँ. वाँ. वाँ. पापा, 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 क्या कर रहा है मैं बागल कहीं के? वाँ, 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 वाँ कि द वाल कर दों हो और दॉट रा मैं। कि विस खर जट बहा अग Yes कित इज खर जब खर जड़ कित खर झांड तर जड़ कित खर जब बहा तर स्टार टृ जज़ कित खर जड़ कित खर टूप कि प्यान से बमें़ा! इस बमें़ा सłę Гर्णा और हम इस पर उड़ी इस कि इसलिया così रिपने How इस इस खीजा भादा वादो ए्रुग नियगा है रुका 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 और भादो यह सब तुम किसके लिए कर रहे हो मुझे पता नहीं पर लड़ को उटा कर ले कराना उन्हें हहराज करना यह सब हमारे पूराणों में है इसब पूराने खताओं में है चलता आ रहा है यह गलत है तो कैसे ? और पूराण में यह भी कहा गया है कि लड़कियों से खिलवार किया तो भले दस्सर वाला हो या निन्यानबे भाई वाला हो, सजा तो जरूर मिलती है और यही होता आ रहा है पापा बेटा किधर हो बाहर हो पापा बुलिया ना जल्दी घर आ जाओ क्या हुआ पापा तेरी बहन को किसी का फोन आया था घर आकर तोड़ फोड करने की धमकी दे रहा है जल्दी से घर आ जाओ बेटा कों ने हो पापा किसनी अपको फोन किया कोई बात क्यू नहीं कर रहा है प्रिया क्या हुआ को इस बात क्यूनि कर रहा है कोई और नहीं तुम्हारा बाहा जा जा किfert तुम आपने आए़ झाल झाल भूमी, भूमी जैसे माँ भी होती है, बहुत सारी कठिनाईयों को सहती है, बहुत सार अभार उठा लेती है, और दुनिया में मर्द बस उस पर अपना हग चताते हैं, कभी उसकी तरह सहे कर दो दिखाओ, मर्दों के सारी मर्दान की बहार निकल जाएगी, वो अपना अस्तित्व भूल जाएगे, भूमी को बचाने के लिए हर खर में एक पेडूगाने के लिए कहा गया है, पर मा के समान लड़कियों को बचाने के लिए कौनसा पेडूगा ना होगा?